दोस्तों, बहुत बार मैंने बता दिया है, दो बार वीडियो में बता दिया है कि mp police 2021 जो आठ जनवरी से जो एग्जाम होने वाला है उस वो एग्जाम यहाँ पर होगा, कोई दिक्कत नहीं है, उसमें कोई बाधा नहीं आने वाली, इस बार एग्जाम फाइनल होगा। लेकिन फिर भी कमेंट बॉक्स में जो कमेंट आते हैं उन कमेंट में हमेशा यही पूछा जाता है कि क्या सर एग्जाम होगा या फिर नहीं होगा, क्या हम तैयारी करें या नहीं करें। तो एक बार मैं आपको आज कुछ क्लियर कर देना चाहता हूँ और कुछ लॉजिक के साथ में क्लियर करने वाले हैं कि mp police का एग्जाम होगा और एडमिट कार्ड भी आपको जल्द ही पच्चीस दिसंबर से शायद आपको देखने को मिल जाएगा। ऐसा क्यों है तो लॉजिक के साथ में देखते हैं और उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो आपको अपनी पढ़ाई कंटिन्यू करते रहना है। सबसे पहले दोस्तों अगर बात करें mp police constable 2021 के एग्जाम की, तो इसको फॉर्म फिल किए हुए बहुत टाइम हो गया है और अभी तक इसका कैलेंडर जो है वहां से नहीं हटा है। साथ ही दूसरी बात यह है दोस्तों कि अगर आप ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाते हैं तो यहां पर आपको प्रवेश पत्र देखने को मिलते हैं समूह फाइव फार्मासिस्ट, लैब टेक्नीशियन व अन्य पदों की भर्ती हेतु 2020 की जो रिवाइज एग्जाम हो रही है उसके लिए। साथ ही दोस्तों आपको यहां पर प्रवेश पत्र देखने को मिल रहे हैं समूह टू, उपसमूह फोर के अंतर्गत सहायक, समपरीक्षक, कनिष्ठ सहायक, सहायक डाटा एंट्री ऑपरेटर और इन सब भर्तियों के लिए। तो दोस्तों ये जो एडमिट कार्ड है ये आपको सेवन डेज प्रायर आपको देखने को मिले हैं, सात से आठ दिन पहले आपको ये एडमिट कार्ड देखने को मिल गए हैं। इसका मतलब ये है कि एडमिट कार्ड जो है आपका सात दिन पहले होगा, लेकिन mp police जो एग्जाम है वो बड़ी है और बहुत ज्यादा शिफ्टों में होती है, बहुत सारी शिफ्ट्स होती है इसकी एग्जाम के लिए, फॉर्म फिलअप भी बहुत ज्यादा होते हैं नंबर ऑफ कैंडिडेट के। तो यहां पर अगर एडमिट कार्ड की दोस्तों बात की जाए तो एडमिट कार्ड आपको टेन डेज प्रायर आपको देखने को मिल जाएगा और ten to, twelve to fifteen days prior आपको देखने को आसानी से मिल जाएगा, जिसमें आपको आपकी एग्जाम सिटी कौन सी रहेगी ये मेंशन किया रहेगा, आपका एग्जाम का डेट कौन सा है ये मेंशन आपको कर दिया जाएगा। जो ट्वेल्व टू फिफ्टीन डेज आपको एडमिट कार्ड देखने को मिल जाएगा। अगर मोटा मोटा तौर पर बात करें तो पच्चीस से छब्बीस तारीख तक ये आपको एडमिट कार्ड देखने को मिल जाएगा। लेकिन अगर आप ये पूछेंगे कि हमारा सर एग्जाम सेंटर कौन सा है, तो ये कैसे देखने को मिलेगा, फुल जो ई एडमिट कार्ड आपका रहता है वो आप कब डाउनलोड कर सकते हैं, तो उसके बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों। आपका जो फुल ई एडमिट कार्ड है दोस्तों, यहां पर मैंने फुल ई एडमिट कार्ड है दोस्तों, वो आपको एग्जाम के सात दिन पहले, और कभी-कभी ऐसा भी हो जाएगा या फिर अगर ऐसा होगा एक शेड्यूल पैटर्न रहेगा उसका कि पांच दिन पहले भी आपको देखने को फुल एडमिट कार्ड मिल जाएगा, जिसमें आपकी एग्जाम सिटी तो रहेगी सही, एग्जाम डेट रहेगी, साथ में किस सिटी में किस एग्जाम सेंटर पर आपका एग्जाम होगा वहां पर उसकी आपको जानकारी यहां पर मिल जाएगी इस एडमिट कार्ड में। दोस्तों अगर आप जो vypam की प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड यानी कि पीईबी के जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहां के आप अगर प्रवेश पत्र पर जाते हैं तो प्रवेश पत्र यानी कि टेस्ट एडमिट कार्ड पर जाएंगे तो दो हज़ार इक्कीस के जो एडमिट कार्ड है उसमें रिसेंटली जो लॉन्च किए गए एडमिट कार्ड है वो है दोस्तों चौदह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस।
को चार पैंतीस पर ये ग्रुप फाइव का जो फार्मासिस्ट वाली वैकेंसी री एग्जाम थी, उसका आपको यहाँ पर admit card देखने को मिला है। साथ ही इसके चार दिन पहले 10 दिसंबर से भी आपको ग्रुप टू जो सब ग्रुप फोर सहायक संपरीक्षक, कनिष्ठ सहायक, डेटा एंट्री ऑपरेटर का जो admit card था रिवाइज एग्जाम का, वो आपको देखने को मिला है। इसका मतलब यह है दोस्तों कि आपका जो mp police constable का एग्जाम है वो 8 जनवरी से होगा और आप अभी भी अगर ये परीक्षा कार्यक्रम पर जाते हैं तो यहां पर आपको यहां पर डेट फाइनली बता रहा है, अभी तक यहां पर कोई करेक्शन नहीं किया गया है। इसका मतलब आपको अपनी तैयारी कंटिन्यू रखनी है और अपनी तैयारी इतनी मजबूत कर लीजिए कि इस बार आपको वर्दी लेने से कोई भी नहीं रोक पाए। तो दोस्तों इन सब बातों में नहीं आना है कि इलेक्शन आ गए हैं तो उसकी वजह से एग्जाम होगा या नहीं होगा। चुनाव का यहां पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, आपका एग्जाम होगा। हालांकि चुनाव वाले दिन एग्जाम को थोड़ा सा पोस्टपोन कर दिया जाएगा एक दिन के लिए, लेकिन आपको एग्जाम देना है, कोई ऐसा ज़्यादा वो नहीं करना है, लेकिन तैयारी अपनी पूरी रखिए। ये देखो दोस्तों 99.99% मैं आपको श्योर हूं कि एग्जाम होगा, लेकिन ये 0.01% जो भी है दोस्तों, इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम अगर आती है कभी तो फिर भी जो पढ़ाई की है वो हमेशा काम आएगी। तो हमेशा पढ़ते रहिए, क्योंकि दोस्तों अब दिक्कत ये हो गई है कि वैकेंसियां बहुत कम आने लगी हैं। पुरानी वैकेंसियां हैं उनकी भी एग्जाम अभी तक नहीं हो रही है, बहुत मुश्किल से हो रही है। तो ये जो मौका मिला है इसको गवाओ मत, तैयारी अपनी इतनी रखिए कि ये जब भी एग्जाम ले आप क्लियर कर ले। बाकी आपको कोई भी डाउट होता है तो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में, हो सकता है उस पर हम वीडियो बना दें अगर आपके डाउट सेम रहते हैं, और अगर एक आध डाउट आपका रहता है तो हम वहीं पर आपको रिप्लाई कर देंगे। नंबर ऑफ डाउट आपके एक जैसे कॉमन रहेंगे तो फिर हम आपके लिए एक वीडियो बना देंगे। बाकी आप डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है वहीं वहां से हमारे Teligram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, Study with Neel नाम से। वहां पर आपको जो भी mp police के रिगार्डिंग लेटेस्ट नोटिफिकेशन और latest update है vypam से वो आपको सारे मिलते रहेंगे। बाकी इंस्टाग्राम पर आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, कोई भी डाउट है तो N W L underscore C H A R A N one double six पर आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। बस इतना सा कर लो, फिर अब की बार जो है वर्दी आपकी होगी। तैयारी करते रहो, वर्दी इस बार आपको मिलकर रहेगी। वीडियो वॉच करने के लिए thank you. अगर जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि जो भी नोटिफिकेशन आएगा, जो भी अपडेट आएगा, उसका जो है नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।